Hello friends, welcome to our YouTube channel Indian English school Farkiya. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग head master को application लिखने के लिए सिखाएंगे आपको कि head master को आप application कैसे दें ताकि वो आपका application देखते ही आपको जो कि छुट्टी दे दें या आपका जो भी प्रॉब्लम है उसे सुन ले, क्योंकि लिखने का ट्रिक ही होता है मेन, और आपका लिखने का अंदाज़ अच्छा है तो head master क्या होते हैं, इम्प्रेस होकर के आपको छुट्टी दे देते हैं। तो आइए आज हम लोग जो है बीमारी के कारण जो है छुट्टी के लिए जो अपने विद्यालय के प्राचार्य के पास aavedan Patra Kaise likhen. तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या लिखना है, सेवा में, ठीक है। और ये जो लाइनिंग है ना, ये जो आप लाइनिंग देख रहे हैं, ये लाइनिंग आपका बराबर पोजीशन में होना चाहिए। जिस जिस तरीके से मैं यहाँ पर लिखा हूँ उस उस तरीके से आपको लाइनिंग को देखते हुए लिखना है, ठीक है। लाइनिंग मिस्टेक नहीं होना चाहिए आपसे। तो सबसे पहले आपको बोलना है सेवा में प्राचार्य, यानी आप प्राचार्य की जगह में प्रधानाध्यापक महोदय भी लिख सकते हैं, ठीक है। और आप अपना स्कूल का नाम यहाँ लिखेंगे आर के पब्लिक स्कूल दरभंगा, आप यहाँ पर अपने स्कूल का नाम लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद लिखना है महाशय, ठीक है, महोदय या फिर महाशय एक चीज़ है, महा-, महाशय लिखेंगे। उसमें साग्रह निवेदन है कि मैं बुखार से पीड़ित हूँ, मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ, बुखार से पीड़ित हूँ, या फिर यहाँ लिखिएगा कि मैं, मेरी तबीयत ख़राब है। यहाँ पर लिखिएगा साग्रह निवेदन है कि मेरी तबीयत बहुत ख़राब है, या फिर आप लिखिएगा मैं बुखार से पीड़ित हूँ, ठीक है, मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ, ठीक है। इस प्रकार से आप लिखेंगे। फिर लाइनिंग को छोड़ करके थोड़ा सा इधर स्पेस देंगे, खाली जगह छोड़ेंगे, फिर हटा करके यहाँ से लिखेंगे अतः आपसे निवेदन है कि मुझे 3 मई से 7 मई 2013 में एक ऐसी डेट लिख के रखा हूँ, इससे कोई ये नहीं है। आप यहाँ पर जिस तारीख से छुट्टी लेना चाहते हैं, ठीक है, आज मानिए कि आप लेना चाहते हैं, अ, 4 दिसंबर या फिर 1 जनवरी, अ, दो, 1 जनवरी से जो है 5 जनवरी तक 2024 या 2023, आपकी मर्जी है जैसा आपको देना है। यहाँ पर डेट खाली चेंज कर दीजिएगा आप। तो अतः आपसे निवेदन है कि मुझे 3 मई से 7 मई 2013 यानी 5 दिनों की छुट्टी स्वीकृत करने की कृपा करें। तो आप जो है 5 दिनों की जगह में, जैसे अगर आप 6 दिन की छुट्टी चाहते हैं तो 6 लिखिएगा, 7 दिन की चाहते हैं तो 7 दिन लिखिएगा। उसके बाद में इसके लिए मैं आपका आभारी रहूँगा, इसके लिए मैं आपका आभारी रहूँगा, ये चीज़ आप लिखेंगे। उसका लिखेंगे आपका आज्ञाकारी छात्रा, ठीक है। आप यहाँ पर धन्यवाद भी लिख सकते हैं नीचे में, यहाँ पर धन्यवाद, ठीक है। और खैर वो ज़रूरी नहीं है। आपका आज्ञाकारी छात्रा, अगर आप छात्र हैं तो छात्र लिखेंगे। अंकिता वर्मा, यानी यहाँ पर आपका अपना नाम लिखेंगे, क्लास लिखेंगे और क्रमांक आपका कितना है वो लिखेंगे। उसके बाद में यहाँ पर जो है कि, अ, यानी रोल नंबर, आपका रोल नंबर कितना है वो लिख देंगे। उसके बाद में यहाँ पर डेट डाल देंगे, ठीक है, यानी आपका जितना तारीख का आपका डेट है उतना तारीख आप डा-, डाल देंगे। जिस तारीख को आप application लिखेंगे उसी का डेट होना चाहिए, ये लिखेंगे। अगर ये application आप लिखते हैं तो ये यकीन मानिए कि आपका जो है ना 100% जो है कि head master आपसे इम्प्रेस होकर के आपको ज़रूर जो है कि छुट्टी दे देगा। तो I hope आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि application कैसे लिखा जाता है। अगर आप हमारे इस चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं और आपको वीडियो बहुत ही अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।